प्रिय व्यूअर्स, अड़सठवीं बीपीएससी प्रारंभिक परीक्षा को ध्यान में रखते हुए Drishti PCS एक कार्यक्रम लेकर आया है। इसका नाम है टारगेट 68 बीपीएससी। इस कार्यक्रम में हम कवर करेंगे बिहार स्पेशल फैक्ट्स, इतिहास, सामान्य विज्ञान, करंट अफेयर्स और और भी बहुत कुछ। इसलिए देखना न भूलें हर रोज शाम चार बजे हमारा कार्यक्रम टारगेट 68 बीपीएससी।
स्वागत है साथियों एक बार फिर से आप सभी का आरपीएससी करंट अपडेट प्रोग्राम में। मैं हूं सलमान और आज का हमारा ये जो एपिसोड है, यानी कि इस एपिसोड के माध्यम से हम जिन सवालों के ऊपर चर्चा करेंगे वो सवाल बनाए गए हैं राज्य में बीते हफ्ते ऐसी खबरों के तर्ज पर जो कि आगामी परीक्षा में आप सभी के लिए महत्वपूर्ण साबित हो सकते हैं। उनसे संबंधित या उनकी पृष्ठभूमि में जाकर के कोई भी सवाल समसामयिकी से जोड़ करके बनाया जा सकता है। तो आज उन्हीं सवालों के बारे में चर्चा करेंगे। सवालों को देखने से पहले जैसा कि आप सभी यहां पर देख सकते हैं कि राजस्थान राज्य का मानचित्र दिखाई दे रहा है, तो एक प्रश्न हम लोग मानचित्र से भी कर लेते हैं, जिससे कि मानचित्रों पर भी कोई सवाल यदि पूछा जा सकता है तो उसको भी हम लोग आसानी से हल कर सके। चलिए शुरुआत करते हैं। सवाल यह है कि राजस्थान राज्य में बहने वाली बनास नदी राजस्थान के किस जिले से उद्गमित होती है? यह सवाल रहा। यदि कोई साथी इसका उत्तर देना चाहते हैं तो एपिसोड को पॉज कर लें और वहीं पर उत्तर दें और देखते चले कि उनके कितने उत्तर सही होते हैं। ये आगे आने वाले प्रश्नों में भी वो लोग कर सकते हैं। तो बनास नदी की अगर हम उद्गम की बात करते हैं तो बनास नदी जो है राजस्थान राज्य में स्थित राजसमंद जिले में खामनौर की पहाड़ियां हैं, वहीं से उद्गमित होती है। यानी कि राजस्थान के अगर राजसमंद जिले को हम देखें तो उसकी स्थिति कुछ ये रही, यहीं पर खामनौर की पहाड़ियां स्थित हैं और यहीं से उद्गमित होती है बनास नदी। तो ये रहा इस प्रश्न का सही जवाब। लेकिन इस प्रश्न के साथ आप सभी विद्यार्थियों के लिए एक होमवर्क भी है, और होमवर्क ये है कि आप सभी को कमेंट सेक्शन में ये बताना है कि बाएं और दाएं तट से वह कौन-कौन सी नदियां हैं राज्य में जो बनास नदी से मिलती हैं, साथ ही बनास नदी अंततः किस नदी में जाकर के विलीन हो जाती है। एक तो ये आपको बताना है। दूसरा यह भी बताना है कि जिस जिले से बनास नदी उद्गमित होती है यानी कि राजसमंद, वह राज्य के कितने जिलों के साथ अपनी सीमा को साझा करता है। तो ये दो होमवर्क रहे आप लोगों के लिए, जिसका उत्तर आप लोग कमेंट सेक्शन में देंगे। चलिए एपिसोड की शुरुआत करते हैं और देखते हैं कि पहला प्रश्न क्या है।
सवाल है, राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस के अवसर पर प्रदेश में कौन सा राजस्थान ऊर्जा संरक्षण पुरस्कार समारोह का आयोजन किया गया था? यानी कि कुल मिलाकर के जो प्रश्न पूछा जा रहा है या प्रश्न का एसेंस आ रहा है कि राजस्थान ऊर्जा संरक्षण पुरस्कार समारोह जो इस बार आयोजित किया गया था वह उसका कौन सा संस्करण था? विकल्प है दसवां, ग्यारहवां, बारहवां या तेरहवां। तो अभी हाल ही में राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस राजस्थान राज्य में मनाया गया था और इसी अवसर पर राजस्थान ऊर्जा संरक्षण पुरस्कार समारोह का भी आयोजन किया गया था, जो कि इसका तेरहवां संस्करण था। तो इस तरह से इस प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा डी हो जाएगा। अगर इस पुरस्कार से संबंधित अगर हम बात करें तो जिसका उद्घाटन किया था राजस्थान राज्य के ऊर्जा मंत्री श्री भाटी ने इसका उद्घाटन किया और साथ ही साथ उन्होंने इसके अंतर्गत कुछ बातें भी कही ऊर्जा संरक्षण से संबंधित। उनमें मुख्य रूप से उन्होंने इस बात को दोहराया है कि जो भी संस्थागत या परंपरागत ऊर्जा संसाधन है उनको किस तरह से बचाया जा सके या कितनी दक्षता से उनका प्रयोग किया जा सके, जिससे कि आगे आने वाली जो भावी पीढ़ियां हैं उनके लिए भी ऊर्जा से संबंधित जो संसाधन है उनको बचाया जा सके। यानी कि ऊर्जा के परंपरागत संसाधनों का कैसे मैनेजमेंट किया जाए, कैसे प्रबंधन किया जाए, इसके बारे में उन्होंने बात कही है। साथ ही साथ उन्होंने एक बात यहां पर यह भी कही है कि इसके अंतर्गत जो भी विभिन्न औद्योगिक समूह हैं, यानी कि ऊर्जा उत्पादन से संबंधित जो भी इंडस्ट्रीज हैं या इंडस्ट्रियल ग्रुप्स हैं उनके बारे में, साथ ही साथ नॉर्थ वेस्ट रेलवे, बीएसएनएल और इससे संबंधित 24 व्यक्तियों या उद्यमियों और ऊर्जा उत्पादन से संबंधित संस्थानों, ऊर्जा संरक्षण से संबंधित संस्थानों के लिए ऊर्जा बचत हेतु जो उनके द्वारा उत्कृष्ट और महत्वपूर्ण कार्य किए गए हैं उन सभी के लिए पुरस्कार के रूप में शील्ड और प्रमाण पत्र भी प्रदान किया गया है। तो ये रहे इससे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण तथ्य। चलते हैं आगे की तरफ। अगला सवाल पूछा गया है, राज्य में कहां पर Delphic art wall camp Rangila Rajasthan का आयोजन किया गया है? विकल्प है दौसा, अजमेर, जयपुर या कोटा। तो अभी हाल ही में Indian Institute of Craft and Design जो कि जयपुर में स्थित है, वहां पर डेल्फिक आर्ट वॉल कैंप के अंतर्गत रंगीला राजस्थान आयोजन का शुभारंभ किया गया था। और इसके अंतर्गत जो डेल्फिक काउंसिल ऑफ राजस्थान की अध्यक्ष हैं उनके द्वारा एक प्रमुख जानकारी दी गई और जानकारी ये थी कि पूरे विश्व में 15 दिसंबर को Delphic movement and Delphic foundation day के 28 वर्ष पूर्ण हो चुके हैं और इस अवसर पर संपूर्ण विश्व में और भारत के प्रत्येक राज्यों में ऐसे कार्यक्रम आयोजित किए गए हैं और इन कार्यक्रमों के आयोजन के फलस्वरूप देश में आर्ट वॉल का जो कार्यक्रम आयोजित किया गया उनको अगर कुल मिलाकर के जोड़ा जाए तो ये तकरीबन 11 मील का हो जाएगा। यानी कि जो इसकी माप होगी, अगर भारत के प्रत्येक राज्यों में जो भी ये कार्यक्रम क्राफ्ट से संबंधित आयोजित किया गया है वॉल कैंप के रूप में, अगर इसको जोड़ा जाए तो इसकी जो लंबाई हो जाएगी तकरीबन 11 मील हो जाएगी। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। प्रश्न पूछा गया है, राज्य में किस विभाग द्वारा चार दिवसीय छप्पन भोग उत्सव 2022 का आयोजन किया गया है? विकल्प है उद्योग एवं वाणिज्य विभाग, कला और संस्कृति विभाग, पर्यटन विभाग या सबसे अंत में पंचायती राज विभाग। इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ए वाला, यानी कि उद्योग एवं वाणिज्य विभाग की ओर से चार दिवसीय छप्पन भोग उत्सव 2022 का आयोजन किया गया था और इसके अंतर्गत लगभग 25 से तीस हजार फुटफॉल रहा। इस उत्सव के अंतर्गत 10 दिसंबर को एक प्रतियोगिता का आयोजन किया गया और यह जो प्रतियोगिता थी वह व्यंजनों से संबंधित थी। साथ ही साथ छात्र और छात्राओं के द्वारा विभिन्न प्रकार के सांस्कृतिक कार्यक्रम भी आयोजित किए गए, जिसमें कि मुख्य रूप से नृत्य प्रस्तुत किया गया। चलते हैं अगले सवाल की तरफ। Integrated software solution with e prison programme e launch करने वाला राजस्थान उच्च न्यायालय देश का कौन सा उच्च न्यायालय बन गया है? विकल्प है पहला, दूसरा, तीसरा या चौथा। तो अभी हाल ही में राजस्थान उच्च न्यायालय द्वारा integrated software solution with e prison programme e launch किया गया है और ऐसा करने वाला राजस्थान जो है पहला प्रदेश बन गया है पूरे भारत में। इसके अंतर्गत ऐसे प्रकरण जिसके अंतर्गत कोई भी कैदी जेल में कैद है, उनसे संबंधित जो भी जानकारी कोर्ट को चाहिए होती है वो जेल प्रशासन से संबंधित ई प्रिजन एक सॉफ्टवेयर है, उसके अंतर्गत न्यायपालिका को इन कैदियों से संबंधित विभिन्न प्रकार की जो जानकारियां हैं वो प्राप्त हो सकेंगी। अगर इसकी बात करें, यानी कि इस ई प्रिजन या ई लॉन्च ये जो प्रोग्राम बनाया गया है या जो अपनाया गया है राजस्थान उच्च न्यायालय के द्वारा, तो इसके जो बनाने वाली टीम है उच्च न्यायालय की स्टीयरिंग कमेटी के अध्यक्ष न्यायाधीश श्री अरुण भंसाली की मार्गदर्शन में राजस्थान उच्च न्यायालय की तकनीकी टीम ने बहुत ही कम समय में उच्च न्यायालय एवं जिला न्यायपालिका के समस्त न्यायालयों के लिए इस प्रोग्राम का निर्माण किया है। तो अगर इस प्रोग्राम के निर्माण की हम बात करते हैं तो उच्च न्यायालय यानी राजस्थान उच्च न्यायालय की जो एक टीम है, स्टीयरिंग कमेटी के अंतर्गत इस टीम का गठन किया गया था और जिसके अध्यक्ष जो है श्री अरुण भंसाली जी हैं। तो इससे संबंधित भी प्रश्न बनाया जा सकता है कि ये जो तकनीक यानी कि ये जो डिजिटलाइजेशन अगर हम कहें तो integrated software solution with e prison ये किसके मार्गदर्शन में बनाया गया है, तो इसका उत्तर हो जाएगा श्री अरुण भंसाली। साथ ही साथ अगर इस प्रोग्राम की अगर हम बात करें तो इस प्रोग्राम की वजह से उच्च न्यायालय में जो भी कंप्यूटराइजेशन खास तौर से जो कि कोरोना के बाद हुआ है, Digitalisation, e filing, paperless court और वर्चुअल सुनवाई के माध्यम से जो न्यायपालिका की कार्यप्रणाली है उसमें तकनीकी रूप से एक क्रांति देखी जा रही है, जो कि आने वाले समय में बहुत ही महत्वपूर्ण साबित हो सकती है। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। सवाल पूछा गया है, सौर ऊर्जा उत्पादन में राजस्थान किस स्थान पर है? तीसरे, पांचवें, पहले या दूसरे? तो सौर ऊर्जा उत्पादन की अगर हम बात करते हैं तो राजस्थान राज्य जो है भारत का पहला प्रदेश बन चुका है सौर ऊर्जा उत्पादन के मामले में, और इसके अंतर्गत राजस्थान राज्य में सोलर पार्क जो विभिन्न स्थानों पर स्थापित किए गए हैं, अलग-अलग उत्पादन क्षमता वाले सोलर पार्क, उनके द्वारा जो भी सोलर एनर्जी उत्पादित की जा रही है उनके सहयोग से सौर ऊर्जा उत्पादन में राजस्थान राज्य जो है भारत का पहला ऐसा राज्य बन गया है जो कि सर्वाधिक सौर ऊर्जा उत्पादित कर रहा है। अगर बात करें इन सोलर ऊर्जा पार्कों की, ये राजस्थान राज्य में कहां पर बनाए गए हैं, यानी कि इनकी स्थापना कहां कहां पर की गई है, तो मुख्य रूप से अगर हम देखें तो प्रदेश में विश्व का सबसे बड़ा सोलर पार्क, जहां प्रदेश नहीं देश नहीं बल्कि विश्व का सबसे बड़ा सोलर पार्क स्थापित किया गया कहां पर? जोधपुर के भड़ला में, जिसकी उत्पादन क्षमता की अगर हम बात करें तो 2245 मेगावाट इसकी क्षमता है। वहीं अगर दूसरे की बात करते हैं तो 925 मेगावाट की क्षमता वाला सोलर पार्क जैसलमेर के नोख में स्थापित किया गया है। और वहीं जो अगला है 750 मेगावाट क्षमता का फलोंदी पोकरण, जो कि ये जैसलमेर में स्थित है, इसकी भी स्थापना की गई है। तो इन विभिन्न सोलर पार्कों के माध्यम से जो भी सौर ऊर्जा उत्पादित की जा रही है उसकी वजह से राजस्थान को यह स्थान प्राप्त करने में सहजता हुई है, यानी कि राजस्थान जो है सौर ऊर्जा के उत्पादन के मामले में पहला राज्य बन गया है। अगले प्रश्न से पहले आप सभी विद्यार्थियों के लिए एक सूचना है, और सूचना यह है कि राजस्थान के जो भी मेंस कोर्स है उसकी शुरुआत दृष्टि संस्थान की ओर से दृष्टि ई लर्निंग ऐप के माध्यम से ऑनलाइन मोड में शुरू कर दिया गया है। तो ऐसे छात्र जो भी इस कोर्स में प्रवेश लेना चाहते हैं या इससे संबंधित कोई जानकारी चाहते हैं तो इस दिए गए संपर्क नंबर पर संपर्क करके जानकारी हासिल कर सकते हैं और इस कोर्स में प्रवेश ले सकते हैं। मेंस के साथ ही साथ प्रीलिम्स स्तर की तैयारी के लिए भी दृष्टि संस्थान की ओर से कक्षाएं चालू कर दी गई हैं, तो आप सभी लोग इसमें इस नंबर पर संपर्क करके प्रवेश ले सकते हैं। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। सवाल है, हाल ही में राज्य के किस जिले के डॉक्टर अजीत सिंह राव को आउटलुक मीडिया एवं राजस्थान पर्यटन ने रिस्पॉन्सिबल टूरिज्म अवार्ड 2022 से सम्मानित किया गया है? विकल्प है दौसा, नागौर, सिरोही और पाली। तो डॉक्टर अजीत सिंह राव की अगर हम बात करते हैं तो ये राजस्थान राज्य के पाली जिले से संबंधित है और इनको ये जो सम्मान दिया गया है यह मुख्य रूप से अश्वों यानी घोड़ों के लिए बेहतर वातावरण तैयार करने और घोड़ों के लिए कई नई आइडियाज़ पर काम करने के लिए दिया गया है। इनका अपना खुद का एक अस्तबल है जिसमें तकरीबन 75 घोड़े मौजूद हैं। इसके साथ ही साथ इन्होंने घोड़ों की प्राचीन हस्तलिखित पांडुलिपियों एवं घोड़ों से संबंधित कई पुरानी वस्तुओं को सहेजने का भी महत्वपूर्ण कार्य किया है, जिसकी वजह से उन्हें यह अवार्ड दिया गया है। अगला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय प्रतिभा समारोह में राज्य के किस जिले के जगमोहन मथोडिया को अवार्ड मिला है? विकल्प है सीकर, अलवर, जयपुर या बाड़मेर। तो अंतर्राष्ट्रीय प्रतिभा समारोह के अंतर्गत यह जो पुरस्कार दिया गया है जगमोहन मथोडिया जी को, ये एक वरिष्ठ चित्रकार हैं जो कि जयपुर से संबंधित है। इनसे जुड़ी अगर कुछ महत्वपूर्ण बातों को देखें तो एक चित्रकार होने के अलावा ये राजस्थान स्कूल ऑफ आर्ट में बतौर कला शिक्षक भी कार्य कर रहे हैं पिछले कई दशकों से, और इन्होंने कला के क्षेत्र में काफ़ी महत्वपूर्ण योगदान दिया है, जिसकी वजह से उन्हें यह सम्मान समारोह के अंतर्गत यह पुरस्कार दिया गया है। अगर इस प्रतिभा समारोह की हम बात करें, इसका आयोजन कहां पर किया गया था, तो श्री कर्मयोगी सेवा संस्थान कोटा की ओर से झालावाड़ रोड स्थित लायंस क्लब भवन के प्रांगण में इस समारोह का आयोजन किया गया था। तो प्रश्न में यह भी पूछा जा सकता है कि अंतर्राष्ट्रीय प्रतिभा सम्मान समारोह का आयोजन कहां पर किया गया था, तो इसका उत्तर हो जाएगा झालावाड़ रोड स्थित लायंस क्लब। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। राज्य में नक्की झील कहां स्थित है? उदयपुर, पुष्कर, रनकपुर या माउंट आबू? तो नक्की झील की अगर हम बात करते हैं तो ये माउंट आबू में स्थित है। माउंट आबू जो कि राज्य के सिरोही जिले में स्थित है। अगर जिला स्तर दे दिया जाए तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा सिरोही हो जाएगा, और अगर पर्टिकुलर स्थान की ही बात की जाए तो वो हो जाएगा माउंट आबू। आइए इससे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण जानकारियों को भी एक बार देख लेते हैं। तो माउंट आबू में नक्की झील जो है राजस्थान के प्यार को सच में दर्शाता है, यानी कि इस झील को प्रेम झील के रूप में माना जाता है या नामित किया जाता है, और यह 11,000 मीटर की ऊंचाई पर सबसे बड़ी मानव निर्मित झील है, न केवल राजस्थान की बल्कि पूरे भारत। अगर प्रश्न कभी-कभी ये पूछ लिया जाए परीक्षा में कि भारत की सबसे ऊंचाई पर मानव द्वारा निर्मित झील कौन सी है, तो वो नक्की झील हो जाएगी जो कि माउंट आबू में स्थित है। माउंट आबू कहाँ है? सिरोही में है। एक ऐसी मान्यता है कि ये जो झील है राजस्थान की ग्रेसिया जनजातियों के लिए एक पवित्र झील मानी जाती है और इसके अंतर्गत अप्रैल माह में एक त्योहार का आयोजन किया जाता है, जिसमें कि ये जो ग्रासिया जनजाति है अपने पूर्वजों की पूजा और अर्चना करती है और अपने नाखूनों को समर्पित करती है इस त्योहार के अंतर्गत। इसी कारण इस झील का नाम नक्की पड़ गया है, यानी कि नाखून के अर्पण करने के लिए इस झील का नाम नक्की झील पड़ गया है, जो कि माउंट आबू में स्थित है। अगला प्रश्न है, राणा प्रताप सागर बांध किस नदी पर है? बनास नदी, लूनी नदी, काली सिंध नदी या चंबल नदी? तो राणा प्रताप सागर बांध जो है राजस्थान राज्य में चंबल नदी पर स्थित है। चंबल नदी जो कि मध्य प्रदेश से उद्गमित होती है और आगे चल के राजस्थान राज्य में प्रवेश कर जाती है। तो राणा प्रताप सागर बांध जो है चंबल नदी पर स्थित है। इससे संबंधित अगर हम बात करें तो ये जो है चंबल परियोजना के अंतर्गत दूसरा सबसे बड़ा बांध है, जिसे सीधे तौर पर सिंचाई तो नहीं की जाती है, लेकिन राजस्थान और मध्य प्रदेश के काफी बड़े क्षेत्रफल में सिंचाई के लिए पानी को छोड़ा जाता है। वहीं रावत भाटा में चंबल नदी के किनारे स्थित परमाणु बिजली घर, भारी पानी संयंत्र और निर्माणाधीन एनएफसी संयंत्र को भी राणा सागर बांध से जल की आपूर्ति की जाती है। और इसके निर्माण की अगर बात करते हैं, यानी कि इस बांध को कब बनाया गया था, तो वर्ष 1970 में इस बांध को बनाया गया था। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। राज्य में कहां पर अंतरराष्ट्रीय ऊंट उत्सव का आयोजन किया जाएगा? जोधपुर, बीकानेर, जैसलमेर या जालौर? 13 से 15 जनवरी 2023 को ऊंट उत्सव जो मनाया जाएगा ये बीकानेर में मनाया जाएगा, यानी अंतरराष्ट्रीय ऊंट उत्सव का आयोजन जो है राजस्थान के बीकानेर जिले में 13 से 15 जनवरी वर्ष 2023 के अंतर्गत किया जाएगा। इसमें देश विदेश से काफी पर्यटकों को आने की संभावना जताई जा रही है और इस उत्सव के अवसर पर बीकानेर कार्निवाल फेस्टिवल का भी आयोजन किया जाएगा, जिसके अंतर्गत विंटेज कारों का प्रदर्शन किया जाएगा। और इस फेस्टिवल के अंतर्गत बीकानेर की जो सांस्कृतिक विविधताएं हैं या जो सांस्कृतिक धरोहर है, जो वहाँ की संस्कृति है, उससे लोगों को परिचित कराया जाएगा। तो ये रहा हमारे आज के एपिसोड का अंतिम सवाल और इस सवाल के साथ हम आज के एपिसोड को यहीं पर विराम देते हैं। हमें उम्मीद है कि जिन सवालों के ऊपर आज चर्चा की गई या उनसे संबंधित जिन महत्वपूर्ण तथ्यों के ऊपर ध्यान डाला गया वो आगामी परीक्षा में आप सभी के लिए महत्वपूर्ण साबित होंगे। तो मिलते हैं अगले एपिसोड में कुछ नए सवालों के साथ। तब तक पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। शुक्रिया।